हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का एक सौ अड़तालीसवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी एक सौ सैंतालीस पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ मिलने वाले दोस्तों आपको डेली टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान की सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सारे ही क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना है दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। है, निम्न में से किस क्षेत्र में सीताबाड़ी का मेला आयोजित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो हाड़ौती का जो क्षेत्र है वहां पर आयोजित किया जाता है सीताबाड़ी का मेला। नेक्स्ट है, खाटू श्याम जी का मेला किस माह में बढ़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो फाल्गुन जो माह है उसमें बढ़ता है खाटू श्याम जी का मेला। नेक्स्ट है, किसकी स्मृति में तिलवाड़ा का पशु मेला आयोजित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, मल्लीनाथ जी की स्मृति में आयोजित होता है तिलवाड़ा का पशु मेला। नेक्स्ट है, कल्याण जी का मेला कहाँ आयोजित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, डिग्गी में आयोजित होता है कल्याण जी का मेला। नेक्स्ट है, मल्लीनाथ जी का पशु मेला किस स्थान पर आयोजित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तिलवाड़ा स्थान पर आयोजित होता है मल्लीनाथ जी का पशु मेला। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस स्थान पर प्रतिवर्ष 12 सितंबर को वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, खेजड़ली गांव जोधपुर में मनाया जाता है वृक्ष महोत्सव प्रत्येक साल 12 सितंबर को। नेक्स्ट है, रणथंभौर का प्रसिद्ध गणेश मेला आयोजित होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को आयोजित होता है गणेश मेला। नेक्स्ट है, कोकण तीर्थ कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, पुष्कर को कहा जाता है कोकण तीर्थ। नेक्स्ट है, खाटू श्याम जी का मेला हिंदी माह की किस तिथि को प्रारंभ होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Phalgun शुक्ल ग्यारस को प्रारंभ होता है खाटू श्याम जी का मेला। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रसिद्ध झेला बावजी का मेला का संबंध किस जनजाति से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Damor जनजाति से संबंधित है झेला बावजी का मेला।
नेक्स्ट है, राजस्थान का वह मेला जो दीपदान के लिए आकर्षण का प्रमुख केंद्र है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, जो चंद्रभागा मेला है वह दीपदान के लिए आकर्षण का केंद्र है। नेक्स्ट है, होली के अवसर पर इलोजी की सवारी कहाँ निकाली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बाड़मेर जिले में निकाली जाती है इलोजी की सवारी होली के अवसर पर। नेक्स्ट है, अन्नकूट मेला आयोजित होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, नाथद्वारा में आयोजित होता है अन्नकूट मेला। नेक्स्ट है, झींगा गंवर का पर्व किस क्षेत्र में प्रचलित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर क्षेत्र में प्रचलित है झींगा गंवर। नेक्स्ट है, अजमेर में प्रतिवर्ष उर्स का मेला किस तिथि को बढ़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रतिवर्ष पहली रजब से लेकर नौवीं रजब तक बढ़ता है उर्स का मेला। नेक्स्ट है, सांगोद का नहान किस जिले का प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, कोटा जिले का प्रसिद्ध है सांगोद का नहान। नेक्स्ट है, किसकी स्मृति में परबतसर का मेला आयोजित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो तेजाजी महाराज है उनकी स्मृति में आयोजित होता है परबतसर का मेला। नेक्स्ट है, चंद्रभागा का मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, झालरा पाटन का प्रसिद्ध है चंद्रभागा का मेला। नेक्स्ट है, राजस्थान के पशु मेलों तथा उनके संबंधित स्थल में से कौन सा युग में असत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, सार गणेश्वर का मेला नागौर में आयोजित होता है, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर ए है चंद्रभागा पशु मेला झालावाड़ में आयोजित होता है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर स है तिलवाड़ा पशु मेला बाड़मेर में आयोजित होता है, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर द है जसवंत पशु मेला भरतपुर में आयोजित होता है, तो ये ऑप्शन भी सही है। तो यहाँ पे जो सारण गणेश्वर पशु मेला है जो कि नागौर में आयोजित होता है, ये ऑप्शन गलत है दोस्तों। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से गलत युग्म को करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से मरु महोत्सव बाड़मेर में मनाया जाता है, यह ऑप्शन गलत है क्योंकि मरु महोत्सव तो जैसलमेर में मनाया जाता है। नेक्स्ट इसमें ऑप्शन नंबर ए है वेणेश्वर मेला डूंगरपुर में लगता है, बिल्कुल सही है। बादशाह का मेला ब्यावर में लगता है, ये ऑप्शन भी सही है। गोमतेश्वर का मेला सिरोही में लगता है, ये भी सही है। तो जो मरु महोत्सव बाड़मेर में दे रखा है ये ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट है, धोलागढ़ देवी का मेला राजस्थान के किस जिले से जुड़ा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, अलवर जिले से जुड़ा हुआ है धोलागढ़ देवी का मेला। नेक्स्ट है, चंद्रभागा मेला राजस्थान के निम्न में से किस जिले में आयोजित होता है? तो झालावाड़ जिले में आयोजित होता है। नेक्स्ट है, राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गायन क्षेत्र से संबंधित है राजस्थान कबीर यात्रा का। नेक्स्ट है, वीर तेजाजी पशु मेला आयोजित होता है तो परबतसर में आयोजित होता है। नेक्स्ट है, वृक्षों के संरक्षण से संबंधित मेला है तो खेजड़ली मेला है जो कि जोधपुर में आयोजित होता है, जो कि वृक्षों के संरक्षण से संबंधित है। क्वेश्चन है, बबूल के वृक्ष किस प्रकार के वन में मिलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, मरुस्थलीय वन में मिलते हैं बबूल के वृक्ष। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य की नवीनतम वन नीति प्रचलन में आई, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, सन 2010 से प्रचलन में आई थी नवीनतम वन नीति। नेक्स्ट है, खेर वृक्ष के कौन से भाग से कत्था प्राप्त किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मध्यवर्ती लकड़ी के भाग से कत्था प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, जिला जिसमें न्यूनतम वन प्रतिशत क्षेत्र है वह है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चूरू जिला है जिसमें न्यूनतम वन क्षेत्र प्रतिशत है। नेक्स्ट है, वह जिला युग में जहां सागवान के वन पाए जाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उदयपुर और डूंगरपुर जिला है जहां पर सागवान के वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान के कौन से जिले में वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो उदयपुर जो जिला है वहां पर सर्वाधिक मात्रा में वन है, वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार। नेक्स्ट है, राजस्थान के कौन से भाग में बांस वन पाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, जो राजस्थान का जो दक्षिणी भाग है वहां पर पाए जाते हैं बांस के वन। नेक्स्ट है, राजस्थान का वह जिला जहां उष्णकटिबंधीय शुष्क कटीले वन पाए जाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, जो जैसलमेर जो जिला है वहां पर पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क कटीले वन।
नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति का अनुमोदन कब किया गया? तो फरवरी 2010 में किया गया था। पहले से जो बनी हुई वन नीति थी उसका अनुमोदन। नेक्स्ट है, राजस्थान में उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन पाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, अलवर में पाए जाते हैं। क्वेश्चन है, बांस मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उदयपुर क्षेत्र में पाया जाता है बांस मुख्यतः। नेक्स्ट है, राजस्थान में वैधानिक स्तर पर कितने वन मंडल है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, कुल मिलाकर 12 वन मंडल है वैधानिक स्तर पर। नेक्स्ट है, ओलेवरी किसकी एक उपजाति है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, बूर की एक उपजाति है ओलेवरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वन रिपोर्ट दो राजस्थान के कौन से जिले में द्वितीय सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, अलवर जिला है, जिसमें दूसरे स्थान पर है वन क्षेत्र के मामले में और पहले स्थान पर उदयपुर है। नेक्स्ट है, वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से जिले में राजस्थान में सर्वाधिक झाड़ी क्षेत्र पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो पाली जिला है उसमें सर्वाधिक झाड़ी क्षेत्र पाया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ गोंद का अच्छा स्रोत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो सालर का जो पेड़ है वह गोंद का अच्छा स्रोत है। नेक्स्ट है, अरावली पहाड़ियों में सालर वृक्ष कितनी ऊंचाई पर मिलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, 450 मीटर से अधिक ऊंचाई पर मिलते हैं सालर वृक्ष। नेक्स्ट है, कमरों को खुशबूदार कमरों को खुशबूदार व ठंडा करने के लिए किस घास का उपयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, खस घास का प्रयोग किया जाता है कमरों को खुशबूदार और ठंडा करने के लिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा केर व थोर का पसंदीदा प्राकृतिक निवास क्षेत्र है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, रेतीले मैदान है, जो कि केर और थोर के पसंदीदा प्राकृतिक स्थल है। नेक्स्ट है, भारतीय वन नीति के अनुसार अरावली पहाड़ियों में कितने प्रतिशत वन आच्छादित होनी चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, पैंसठ परसेंट जो क्षेत्र है वह वन आच्छादित होना चाहिए अरावली पहाड़ियों का। नेक्स्ट है, राजस्थान में सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, माउंट आबू में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध दाड़ देवी वन क्षेत्र राज्य के किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द कोटा जिले में स्थित है दाड देवी वन क्षेत्र।